मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं। उसके
लोकसभा के सदस्य के तौर पर पीएम मोदी ने शपथ ली, जिसे पूरी दुनिया ने देखा। 18वीं लोकसभा के सदन में सबसे पहले पीएम मोदी ने शपथ ली।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
लेकिन इसी दौरान कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया, जिसके बाद ये सवाल उठने लगा कि क्या इस तरह से पीएम मोदी के सामने करना कितना सही है। सब कुछ बताएंगे, सब कुछ दिखाएंगे। वो तो भला हो कैमरों का जिसमें सब कुछ कैद हो गया, नहीं तो कोई यकीन नहीं करता, किसी को भरोसा नहीं होता, लगता ही नहीं कि ऐसा कुछ हुआ होगा। पीएम मोदी के सामने इस तरह की चीजें देखकर पीएम परेशान, सांसद परेशान, हर कोई हैरान। वो सब दिखाएंगे, वो सब बताएंगे कि राहुल और अखिलेश क्या करना चाहते थे, क्या बताना चाहते थे। हद तो तब हो गई जब सब देखकर चौंक गए। दरअसल हुआ यूं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi pro tem speaker Bhartruhari Mahtab से हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ते हैं। हाथ मिलाने के बाद वो उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम भी करते हैं। फिर इसके बाद होता है असल खेल, जहां इसके बाद वो संसद के बाकी सदस्यों की ओर मुड़ते हैं। इस कड़ी में मोदी का चेहरा जैसे ही सभा की बाईं तरफ मुड़ता है, संविधान की प्रति लिए दो लड़के राहुल गांधी और अखिलेश यादव प्रधानमंत्री का हाथ जोड़कर अभिवादन करते हैं, जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। यकीन नहीं हो रहा है तो जरा दोबारा एक बार फिर से देखिए। बता दें कि विपक्षी खेमे की पहली सीट पर बैठे ये दोनों लड़के नई लोकसभा में बदलाव का वो चेहरा हैं जिसे लेकर मोदी सरकार के तीसरे संस्करण की टीम में काफी बेचैनी है। हालिया लोकसभा चुनाव में दो नेताओं की ये जोड़ी भाजपा के लिए जितनी बड़ी चुनौती थी, उससे ज्यादा बड़ी चुनौती ये मोदी सरकार के लिए सदन में साबित हो सकती है। कांग्रेस के राहुल गांधी और समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव पहली बार साल 2017 के UP विधानसभा चुनाव में साथ आए थे।
तब उन्हें UP के लड़के बोलकर पीएम मोदी ने उन पर खूब निशाना साधा था। हालांकि तब राहुल अखिलेश को वैसी सफलता नहीं मिली थी जैसा वो चाहते थे। साल 2014 के लोकसभा चुनाव में दोनों फिर साथ आए और इस बार तो कमाल ही कर दिया। उत्तर प्रदेश में राम मंदिर को लेकर धार्मिक राजनीति की लहर बनाने वाली भाजपा को न सिर्फ उसके गढ़ अयोध्या में पटखनी दी, बल्कि 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश की आधी से ज्यादा सीटें भाजपा से छीन ली। राहुल गांधी ने रायबरेली से जीत हासिल की तो अखिलेश यादव भी करहल से विधायकी छोड़ कन्नौज सीट से सांसद बन गए, वो भी प्रचंड जीत के साथ। दोनों ही नेताओं ने लोकसभा चुनाव में संविधान और आरक्षण को मुद्दा बनाया और जनता के बीच भाजपा को संविधान और आरक्षण को खत्म करने का आरोपी बनाकर पेश किया। इसका असर भी दिखा और 400 सीटें जीतने का दावा करने वाली भाजपा को चुनाव में काफी सीटें खोनी पड़ी। ये वजह भी है पहले और दूसरे चरण के बाद भाजपा नेताओं ने अब की बार 400 पार का नारा देना भी बंद कर दिया था। वहीं लोकसभा में जीत के बाद सपा और कांग्रेस दोनों ने ही इसे संविधान की जीत बताया। साथ ही नई लोकसभा के पहले सत्र के पहले दिन जब दोनों ही दलों के सांसद सदन पहुंचे तो उनके हाथ में संविधान की प्रतियां थीं। सदन में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ लेने के लिए डायस पर आए तब अखिलेश, राहुल समेत कांग्रेस और सपा के तमाम सांसदों ने हवा में संविधान की प्रतियां लहराईं। सोमवार को सदन में विपक्ष की इस एकता ने सत्ता पक्ष के माथे पर जरूर बल डाल दिया होगा। राहुल गांधी पहले भी सदन में सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलते रहे थे। वहीं अखिलेश UP विधानसभा में योगी सरकार से लोहा देखे जाते थे। अब लोकसभा में दोनों नेता एक साथ होंगे तो सत्ता और विपक्ष में बहसों का नया रूप देखने को मिलेगा। अपनी हाजिर जवाबी के लिए मशहूर अखिलेश यादव के आने से निश्चित रूप से विपक्ष को बड़ी ताकत मिली है। हिंदी बोलने वाले विपक्ष के दो कद्दावर नेताओं के आने से सदन में भाजपा के लिए भी बहस करना आसान नहीं रहेगा। भाजपा की घटी सीटें और विपक्ष के बड़े सांसदों की संख्या भी लोकसभा में बहस का माहौल बदलने में अहम भूमिका निभाएगी। Punjab Kesari टीवी के लिए लखनऊ से अश्वनी सिंह की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।